हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं vodafone idea के स्टॉक के ऊपर। दोस्तों, vodafone idea का स्टॉक एफ एन ओ बैन में शामिल हुआ था कल के दिन, मैंने आपको न्यूज़ भी बता दी थी। लगातार दोस्तों आज दसवां दिन हो गया स्टॉक में गिरावट का माहौल बनता जा रहा है। सोलह रुपये साठ पैसे से स्टॉक में गिरावट होना चालू हुआ था और आज तेरह रुपये साठ पैसे पर स्टॉक आकर अटक गया है। अब क्या करना चाहिए दोस्तों, जिन्होंने हायर लेवल्स पर बाइंग किया है, जिन्होंने सोलह रुपये पर बाइंग किया है, उनको क्या करना चाहिए? क्या एवरेज करना चाहिए, क्या कुछ लेवल्स का वेट करना चाहिए? जानेंगे इस छोटे से वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज की गिरावट का कारण निफ्टी था, सेंसेक्स था और निफ्टी मिड कैप इंडेक्स था। आप देखिएगा आज जितने भी मिड कैप स्टॉक्स हैं उनमें आज एक भारी गिरावट देखी गई, चाहे वो पीएनबी हो, चाहे भेल हो, vodafone idea हो, सारे मिड कैप स्टॉक्स आज बुरी तरीके से गिरे। लगभग एक प्रतिशत की गिरावट निफ्टी मिड कैप इंडेक्स में देखी गई। प्लस दोस्तों आज पूरा टेलीकॉम का स्टैक होता है उसमें भी गिरावट थी, चाहे वो तेजस नेटवर्क्स हो जाए, चाहे भारती एयरटेल हो, चाहे वोडाफोन हो। इन तीनों स्टॉक्स में आज एक भारी, मतलब आप कह सकते हैं कि मुनाफा वसूली का दिन रहा। एंड में दोस्तों एक रिकवरी देखी गई, जो कि मैं आपको अभी चार्ट्स पर भी बताऊंगा, और लो वॉल्यूम्स। दोस्तों vodafone idea के स्टॉक में लो वॉल्यूम्स हो रही है। अगर दोस्तों आज की वॉल्यूम्स की बात करें तो देखिए आज 248 मिलियन की वॉल्यूम देखी गई है। जी हाँ, कल से भले ही थोड़ी वॉल्यूम ज़्यादा है, कल से डबल वॉल्यूम दोस्तों vodafone idea के स्टॉक में देखी गई। लेकिन दोस्तों ये स्टॉक में मिनिमम 500 मिलियन की वॉल्यूम तो देखी जाती थी अमूमन अक्सर, लेकिन आज के दिन आप कह सकते हैं कि स्टॉक में वॉल्यूम्स भी कम थी, कल के मुताबिक तो थोड़ी ज़्यादा थी, लेकिन ओवरऑल से वॉल्यूम्स कम थी। एंड में दोस्तों अच्छी रिकवरी भी देखी गई स्टॉक में, लगभग तेरह रुपये पचास पैसे से स्टॉक रिवर्सल दिया और लगभग ते-, चार, चौदह रुपये दस पैसे तक गया। लेकिन स्टॉक दोस्तों एफ एन ओ बैन में भी आ गया है। एफ एन ओ बैन में आने के कारण भी स्टॉक में एक धीमी गति आप हो सकते हैं, आप कह सकते हैं कि स्टॉक की चाल कम हो गई है। स्टॉक थोड़ा बहुत अप मूव देता है, फिर वापस से नीचे कंसोलिडेट करता है। अब दोस्तों vodafone idea के इंट्राडे चार्ट पर चलते हैं और मंडे के लिए आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों अपन vodafone idea के चार्ट्स पर आ गए। तेरह रुपये पैंसठ पैसे पर दोस्तों स्टॉक ने क्लोजिंग दी है, पंद्रह पैसे का इधर डिफरेंस आया। एंड में दोस्तों लगभग ढाई बजे के आसपास vodafone idea के स्टॉक में एक रिकवरी देखी गई, जो कि इसको चौदह रुपये दस पैसे तक लेके गई। लेकिन फिर दोस्तों वापस से vodafone idea के स्टॉक में एक गिरावट देखी गई। आप देख सकते हैं लगभग दिन के लो से मात्र पच्चीस पैसे ऊपर की ही आप कह सकते हैं तेज़ी देखी गई। दिन के लो से लगभग पच्चीस पैसे ऊपर स्टॉक में क्लोजिंग आई है। अगर दोस्तों vodafone idea के एक महीने का चार्ट देखें तो पंद्रह परसेंट की ही तेज़ी रह जाती है मात्र। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों आप कह सकते हैं करेक्शन आया है vodafone idea के स्टॉक में इसके फिफ्टी टू वीक हाई से। सोलह रुपये अस्सी पैसे का दोस्तों इसने फिफ्टी टू वीक हाई लगाया, ये सोलह रुपये चालीस पैसे दिखा रहा है। आप देखिए लगभग सत्रह परसेंट फ्रॉम सोलह रुपये चालीस पैसे से सत्रह परसेंट की गिरावट स्टॉक में हो गई है।
पहले दोस्तों स्टॉक में काफ़ी अच्छे मूवमेंट्स होते थे, लगभग बीस बीस परसेंट, दस दस परसेंट के मूवमेंट स्टॉक में देखे जाते थे। लेकिन अभी दोस्तों Vodafone idea का स्टॉक बिल्कुल साइडवेज हो गया है और बिल्कुल नेगेटिव साइड में जा रहा है। पाँच दिन में भी आप देख लीजिए लगभग एक परसेंट की गिरावट, एक महीने में मात्र पंद्रह परसेंट की तेज़ी और छः महीने में मात्र सत्ताईस परसेंट की तेज़ी। स्टॉक ने दोस्तों रिटर्न्स दिए हैं। पहले दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लगातार स्टॉक तेज़ी कर रहा था, संदेह के दायरे में आ रहा था। फिर दोस्तों स्टॉक में गिरावट आई, यानी कि दोस्तों अब स्टॉक एक बॉटम बना रहा है। आप देख लीजिए चौदह रुपये का मेरे मेरे आपसे तेरह रुपये का माफ़ करिएगा, तेरह रुपये का स्टॉक ने बॉटम बना लिया है। आप देख सकते हैं तेरह रुपये के नीचे अभी तक एक बार भी स्टॉक नहीं गया है। तेरह रुपये के नीचे आप कह सकते हैं तेरह रुपये का लेवल इसके लिए बहुत अच्छा सपोर्ट है। जब भी इस सपोर्ट पे आ रहा है स्टॉक में एक बाउंस बैक देखने को मिल रहा है। और अगर अपन तेज़ी की भी बात करें तो I think so तेरह रुपये के बाद ही इसमें एक अच्छी तेज़ी देखी गई थी, जो कि इस लेवल पे थी। तेरह रुपये के बाद इसमें एक ब्रेकआउट देखने को मिला। अब वापस से नीचे आ रहा है। मुझे लगता है तेरह रुपये का लेवल इस स्टॉक के लिए काफ़ी अहम लेवल होने वाला है। तेरह रुपये का लेवल अगर स्टॉक तोड़ेगा तो ही स्टॉक में और बड़ी गिरावट आएगी। लेकिन दोस्तों तेरह रुपये का लेवल अगर स्टॉक रीच करेगा तो I think so एक पुल बैक देखने को मिलेगा स्टॉक में। क्योंकि अगर इसका आप एक महीने का चार्ट मैंने आपको दिखाया है, दस दिन, दस ट्रेडिंग सेशन हो गए स्टॉक में एक भी आप कह सकते हैं तेज़ी नहीं आई। चौदह ट्रेडिंग सेशन माफ करिएगा, आपको चार्ट में क्लियरली दिख रहा है चौदह ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक में गिरावट हो रही है। लगभग आप कह सकते हैं सत्रह परसेंट की गिरावट हो गई है। यानी कि दोस्तों स्टॉक अब ओवरसोल्ड जोन में आ गया है। अब कभी भी दोस्तों स्टॉक में एक पुल बैक आएगा और फिर स्टॉक फिर एक नई तेज़ी दिखाएगा। अपर साइड पर दोस्तों चौदह रुपये अस्सी पैसे, मैं आपको बार बार बताता रहता हूँ, चौदह रुपये अस्सी पैसे एक बहुत तगड़ा लेवल है। ये लेवल क्रॉस करेगा तो ही इसमें और आप कह सकते हैं कि क्लियर ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और लोअर साइड पर दोस्तों मैंने जैसे आपको बताया तेरह रुपये का सपोर्ट लेवल है। अगर तेरह रुपये का लेवल ब्रीच करता है तो दोस्तों गिरावट बढ़ सकती है, दस रुपये तक के लेवल स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तेरह रुपये का लेवल बहुत ही इसके लिए अहम लेवल होने वाला है। आप देख सकते हैं जब से आप कह सकते हैं, मैंने आपको एक महीने का चार्ट दिखाया, सत्ताईस तारीख से आप कह सकते हैं दस दिसंबर से मार्केट में बिल्कुल भी तेज़ी नहीं हुई है। मार्केट का भी एक कारण रहा है, मार्केट में बहुत ज़्यादा गिरावट हुई है। आप इस पिछले कुछ पच्चीस दिनों, पच्चीस ट्रेडिंग सेशंस में लगभग निफ्टी अट्ठारह सौ से अट्ठारह हज़ार आठ सौ से सोलह हज़ार आठ सौ या फिर सत्रह हज़ार के लेवल्स पर कामकाज कर रहा है। मार्केट ने भी दोस्तों आप कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा करेक्शन दिखाया है, उसके कारण भी दोस्तों अपन कह सकते हैं कि Vodafone idea के स्टॉक में गिरावट हो रही है। अगर मार्केट थोड़ी बहुत भी तेज़ी दिखाएगा और लगातार कांस्टेंट तेज़ी दिखाएगा तो ही Vodafone idea में तेज़ी होगी। तो दोस्तों that's it for video. Overall Vodafone Idea में आपको हर डिप में बाइंग करनी चाहिए। तेरह रुपये का लेवल ध्यान में रखना है, अगर तेरह रुपये के नीचे जाता है तो ही आप इसमें शॉर्ट बनाएं, वरना ना बनाएं। और चौदह रुपये अस्सी पैसे के ऊपर आता है तो स्टॉक में एक नया ब्रेकआउट बनेगा और वो सत्रह रुपये तक के लेवल्स फिर देखने को मिल जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों that's it for video. Overall अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों।